बच्चों नमस्कार। इसके पूर्व हम लोग पादप जल संबंध के विषय में पढ़ा है, जाना है और विभिन्न भौतिक एवं जैविक क्रियाएं को हमने अच्छी तरह से समझ लिया है। पौधों के अंदर इस प्रकार की क्रियाएं संचालित होता है, उन सबको हम लोग एक साथ अच्छी तरह से समझ चुके हैं। अब हम एक संबंध के विषय में अपन पढ़ेंगे। DPD, DPD, OP परासरण दाब न्यूनता, ऑस्मोटिक प्रेशर परासरण दाब और स्फीति दाब एंड भित्ति दाब के संबंध के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे। DPD, OP, TP and WP के संबंध के बारे में अपन समझेंगे। DPD क्या है ये मैं बता चुका हूं। विसरण दाब न्यूनता, OP मतलब है परासरण दाब और TP मतलब होता है स्फीति दाब और WP का मतलब होता है भित्ति दाब। तो इन चारों में क्या संबंध होता है इसको हम समझेंगे। चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। यह है एक पादप कोशिका। पादप कोशिका के बाहर का जो लेयर है वो काय का बना होता है? बाहर वाला जो लेयर है वो पेक्टिक यौगिकों का बना होता है और अंदर का जो लेयर है सेलुलोज का बना होता है।
जब एक कोशिका को किसी जल में रखा जाता है तो उसमें किस प्रकार का DPD, OP और TP and WP में क्या संबंध स्थापित होता है वो हम इस चित्र के माध्यम से समझेंगे। ये है प्लाज्मा सेल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये है वाटर, अंदर आता है वाल वाटर, भित्ति दाब, ये जो दाब है जीव द्रव्य पर या कोशिका द्रव्य पर लगने वाला दाब WP, और ये है TP। TP। इसी प्रकार से इधर से भी अपन देखें तो इधर से भी माने चारों तरफ से जल आता है। ये देखिए यहाँ पे जल आ रहा है, कहाँ पे? कोशिका द्रव्य में, बाहर से अंदर की ओर, और साथ ही जल बाद में निकल भी जाता है वाटर। यहाँ भी चारों तरफ से ये भी WPD WP, यहाँ भित्ति से लगने वाला दाब, भित्ति दाब यानी कोशिका भित्ति से लगने वाला दाब कोशिका द्रव्य के ऊपर कौन सा कहलाएगा? WP, भित्ति दाब। तो ये है पादप कोशिका की संरचना। जब पादप कोशिका को जल में रखेंगे तो अंतः परासरण की क्रिया के कारण, किसके कारण? अंतः परासरण क्रिया के कारण ये जल अवशोषित करता है। तब हम देखेंगे कोशिका के अंदर पहला तो यह है कि इसका परासरण दाब में वृद्धि हो जाता है। दूसरा, अर्थात जब परासरण दाब में वृद्धि होगा तो विसरण दाब न्यूनता में भी क्या होगा? वृद्धि होगा। जब विसरण दाब न्यूनता में वृद्धि होगा तो TP का मान अर्थात आप DPD बराबर OP, हमेशा DPD और OP का मान हमेशा बराबर होता है। जब किसी कोशिका की सांद्रता अधिक होती है तो DPD का मान अधिक होगा, जब DPD का मान अधिक होगा तो OP का मान भी अधिक होगा, और इसके विपरीत तभी यह कोशिका जल को अवशोषित करेगा। इसके विपरीत क्या होगा, भित्ति आपका स्फीति दाब शून्य होता है। स्फीति दाब क्या होता है, शून्य। जब ये जल अवशोषित करेगा तभी स्फीति दाब में क्या होगा, वृद्धि। जल को जब ये अवशोषित करेगा तभी इसके स्फीति दाब में क्या होगा, वृद्धि। अर्थात कोशिका के प्रारंभिक अवस्था में, कोशिका के प्रारंभिक अवस्था में क्या क्या चीज आपको सामान्य मिल रहा है। एक तो कोशिका की जब सांद्रता अधिक होगा तो DPD या इसी को अपन SP दाब भी कहते हैं, है ना। क्या कहेंगे इसको, SP दाब भी कहते हैं, बराबर OP। यहां पर TP जो है वो क्या है, शून्य है। जैसे जैसे अंतःपरासरण की क्रिया होगी, जैसे जैसे अंतःपरासरण की क्रिया होगी, अर्थात यह कोशिका जो है जल अवशोषित करेगा, है ना। तो जीव कोशिका द्रव्य पर एक दबाव उत्पन्न होता है, ये कोशिका द्रव्य पर एक दबाव उत्पन्न होता है। इस दाब को ही हम क्या कहेंगे, स्फीति दाब। अर्थात स्फीति दाब जब ये कोशिका द्रव्य पर एक दबाव डालता है, उतना ही विपरीत दबाव किस पर डालता है, ये कोशिका भित्ति पर। अर्थात स्फीति दाब और कोशिका दाब क्या होता है, बराबर होता है। स्फीति दाब और कोशिका दाब जो है क्या होता है, बराबर होता है।
इस प्रकार TP बराबर WP। हमेशा एक जब इसकी सांद्रता अंतःपरासरण की क्रिया होगी तो कोशिका द्रव्य में एक दाब है ना, जल के अवशोषण के कारण इसमें क्या होता है, कोशिका द्रव्य में एक दबाव उत्पन्न होता है। इसके विपरीत ये दबाव किस पर प्रभाव पड़े, किस पर डालेगा ये, कोशिका भित्ति पर। कोशिका भित्ति के विरुद्ध एक दाब डालता है। कोशिका द्रव्य जो है वो कोशिका भित्ति के विरुद्ध दबाव डालता है और कोशिका भित्ति जो है वो जीव द्रव्य के ऊपर दबाव डालता है। इस प्रकार से दोनों दाब जो क्या होते हैं, साम्य होते हैं। TP बराबर WP। इसी समीकरण को आगे हम लिखेंगे इस प्रकार से। तो इस प्रकार से TPD बराबर OP minus TP minus TP, TP या WP। हमें मालूम है TP बराबर क्या होता है, WP। TP बराबर क्या होता है, WP। OP minus TP। इस प्रकार से कोशिका के अंदर उत्पन्न दाब स्फीति दाब है ना, और भित्ति में कौन सा दाब उत्पन्न हो, भित्ति में कौन सा दाब पड़ता है, भित्ति, कोशिका भित्ति में उत्पन्न वाल भित्ति दाब, और जीव द्रव्य के अंदर या कोशिका के द्रव्य के अंदर कौन सा दाब उत्पन्न होता है, स्फीति दाब। ये दो दाब हमेशा साम्य अवस्था में रहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा जल अवशोषण, शुद्ध जल अवशोषण को हम ज्ञात करना है तो किससे अपन माइनस करेंगे, OP minus TP, ये OP minus शुद्ध जल, माने जल कितनी मात्रा में अवशोषित हुआ, इतना मात्रा में शुद्ध जल हुआ, OP osmotic pressure में से अपन क्या घटा दें, TP घटा दें, कौन सा, स्फीति दाब को क्या कर दें, माइनस कर देते हैं। एक स्थिति ऐसी आती है कि जब यह अंतःपरासरण की क्रिया होती है तो अंतःपरासरण की क्रिया के दौरान आप देखेंगे कि और यह अधिक मात्रा में जल अवशोषित करता है, अर्थात इसकी स्फीति दाब में क्या होता है, वृद्धि होते जाता है। और स्फीति दाब में जब वृद्धि होगा तो D P D और OP minus TP बराबर बराबर ये हो जाएगा आपका 0। अर्थात जब इस TP के मान में वृद्धि होगा, किसके मान में, TP के मान में, स्फीति दाब में, है ना, तो DPD और OP के मान में क्या हो जाता है, 0 हो जाता है। क्या हो जाता है, 0। मैंने विसरण दाब न्यूनता और परासरण दाब, आपका परासरण दाब क्या हो जाता है, 0। अर्थात जब कोशिका पूर्णतः आसुन अवस्था में आ जाता है, फूल जाता है, इसी को अपन क्या बोलते हैं, स्फीति दाब। जल अवशोषण करता है तो ये क्या हो जाता है, कोशिका फूल जाता है, माने उसके आयतन में वृद्धि हो जाता है। अर्थात किसमें वृद्धि होता है, TP में, है ना। तो कमी किस में हो जाएगी, जब TP में वृद्धि होगा तो परासरण दाब और विसरण दाब न्यूनता में क्या हो जाएगा, कमी हो जाता है। क्या हो जाता है, कमी हो जाता है। तो इस प्रकार से DPD बराबर 0। जब इसी कोशिका को, है ना, जब ये स्फीति वाली जो कोशिका को अगर हम उल्टा फिर से हम क्या कर दें, बाह्य परासरण की क्रिया, अगर इसी में क्या हो जाएगा, बाह्य परासरण में जल को निकाल दें तो क्या होगा, फिर से D P D और OP के मान में क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा।
अर्थात टीपी का मान 0 और डीपी का मान में क्या हो जाता है, वृद्धि हो जाता है। तो इस प्रकार से DPD बराबर OP बराबर 0, तो अर्थात DPD बराबर क्या हो जाएगा, 0। यही DPD, OP, TP और WP में संबंध। दो चीज आपने गौर किया होगा, DPD है ना, क्या हो गया इसमें, जब कोशिका का जल बाहर निकल जाता है तो किसमें वृद्धि हो जाता है, DPD और OP में वृद्धि हो जाएगा और आसुन क्या नाम स्फीति दाब क्या हो जाता है, 0 हो जाता है। माने कोशिका फ्लेसिस्ट हो जाती है। जब कोशिका के अंदर का जल बाहर निकल जाता है तो कोशिका क्या हो जाता है, फ्लेसिस्ट हो जाता है, स्लथ हो जाता है। और DPD और OP का मान क्या हो जाता है, 0 हो जाता है। ये है आपका DPD, OP और TP और भित्ति दाब में संबंध। इसके बाद हम पढ़ेंगे जल, पौधों के द्वारा जल का अवशोषण। पौधों के द्वारा जल का अवशोषण।
जल कहाँ स्थित होता है? मृदा में होता है, भूमि के अंदर होता है। और ये कई रूपों में जल जो है मृदा के अंदर होता है। आप देखेंगे जल के अंदर बहुत से क्या क्या छोटे छोटे गुहाएं होता है, छिद्र होता है। इसके अलावा वाष्प के रूप में भी मृदा में जल उपस्थित होता है, है ना। तो कौन सा जल को जो है पौधा जो है ग्रहण करता है, कौन सा जल जो है पौधा जो है ग्रहण करता है? आइए देखें, जाने, इस बात को समझें। मृदा जल, मृदा में उपस्थित जल, मृदा जल, सॉइल वाटर, ये कई रूपों में आप देखेंगे जमीन के अंदर, भूमि में, जल में, मृदा में छोटे छोटे क्या हो जाते हैं, अवकाश होते हैं, उसमें जल स्थित होता है। इसके अलावा छोटे छोटे केविटी होता है, गुहाएं होता है, वहां जल स्थित होता है। कुछ जो है जल जो है वो वाष्प के रूप में होता है। तो इसी जल को क्या करता है, पौधा ग्रहण करता है, जड़ अवशोषित करता है। तो ये किन किन माध्यमों से कौन सा जल को जो है पौधा ग्रहण करता है या अवशोषित करता है, देखें इसमें प्रकार को। पहला अपवाहित जल, पहला कौन सा है आपका? अपवाहित जल। मृदा में जल कौन किस किस रूप में रहता है, देखिए पहला है आपका अपवाहित जल, दूसरा है गुरुत्वीय जल, गुरुत्वीय जल, तीसरा है केशिका जल, चौथा है आर्द्रग्राही जल, आर्द्रताग्राही जल, आर्द्रताग्राही जल, और पांचवा है वाष्पीकृत जल, वाष्पीकृत जल।
इस प्रकार से मृदा में ये विभिन्न अलग अलग रूप में जल और क्या रहता है, स्थित रहता है, और इसी जल को पौधा जो अवशोषित करता है। कौन सा जल को अवशोषित करता है? पहला है आपका अपवाहित जल। ये जैसी पानी गिरता है, है ना, तो क्या हो जाता है, ये बह जाता है। पहला है अपवाहित जल, क्या हो जाता है, ये जनरली बह जाता है, तो इस जल का भी उपयोग जो है पौधा नहीं कर पाता है। दूसरा है आपका गुरुत्वीय जल। जब वर्षा होता है तो भूमि के अंदर पानी इतना गहरा चला जाता है कि इस जल को भी जो है पौधा जो है अवशोषित नहीं कर पाता है, क्योंकि ये वाटर लेवल से नीचे चला जाता है, गुरुत्वीय जल कहलाता है। तीसरा जो आता है वो केशिका जल। तीसरा क्या है आपका? केशिका जल, कैपिलरी वाटर। इसी जल को, ये कैपिलरी वाटर जो है जल के गुहाओं में, ये मृदा के गुहाओं में, मृदा के अवकाशों में संचित रहता है। इसी जल को जड़ जो है क्या करता है, अवशोषित करता है। इसी जल को, कौन सा जल को? केशिकत्व जल को। इस प्रकार से चौथा अभी देखेंगे आर्द्रताग्राही जल। ये एक भूमि मृदा में एक फिल्म की तरह स्थित होता है। इस जल को भी पौधा जो है अवशोषित नहीं करता है। और पांचवा है वाष्पीकृत जल। मृदा के अंदर बहुत क्या हो जाते हैं, केविटी होते हैं, गुहा स्थित होते हैं। इन्हीं गुहाओं में जो है जल जो है वाष्प के रूप में रहता है। इस जल को भी पौधा जो है अवशोषित नहीं कर पाता है। इस प्रकार से हम देखेंगे ये पांच प्रकार के जो जल है मृदा के अंदर उपस्थित होता है, उसमें से केवल केशिका जल को ही पौधा या जड़ जो है अवशोषित करता है। अब देखते हैं पौधों के जल अवशोषक अंग। पौधा जो है वो किसके माध्यम से जल का अवशोषण करता है? पौधा जो है मुख्य रूप से पौधे के जल अवशोषण या अवशोषक, अवशोषण या अवशोषक अंग। अगर हम देखें एक जड़ की संरचना, जड़ सामान्यता आप सभी ने देखा भी है, फिर भी एक सामान्य जड़ की संरचना के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे कि जड़ वास्तव में मृदा में किस तरह स्थित होता है, है ना। ये पहला जो भाग है जड़ का, अग्रभाग, क्या कहलाता है? Root cap. दूसरा है ग्रोइंग रीजन, वर्धी क्षेत्र, वर्धी क्षेत्र, ग्रोइंग रीजन, वर्धी क्षेत्र। और यहां से यहां तक का जो क्षेत्र है वो इलांगेशन ऑफ या रीजन ऑफ इलांगेशन, लंबाई में बढ़ने वाला क्षेत्र। पहला, दूसरा और यह है आपका तीसरा, region of elongation, region of elongation.
और चौथा है ये root hair zone, root hair zone, मूल रोम प्रदेश। और पांचवा है परमानेंट रीजन, स्थायी क्षेत्र। तो इस प्रकार से एक जड़ की संरचना, किसकी संरचना? जड़ की संरचना। अभी आपने देखा कि कितने एक जड़ की संरचना इस तरह से होता है। पहला, जड़ के अग्रभाग जो होता है वो जड़ की सुरक्षा के लिए होता है। किसके लिए होता है? जड़ के सुरक्षा के लिए, जिसको अपन बोलेंगे रूट कैप। दूसरा है उसके जस्ट का ऊपर का जो क्षेत्र है वो ग्रोइंग क्षेत्र कहलाता है, वृद्धि क्षेत्र कहलाता है। और जड़ के वृद्धि करने वाला, जड़ में वृद्धि करने वाला अर्थात जड़ की लंबाई में वृद्धि करने वाला क्षेत्र तीसरा है। और उसके बाद ऊपर में ये देखिए जड़ इस प्रकार से, जड़ में ये राइजोइड्स हैं, ये क्या है आपका रूट हेयर, मूल रोम, बिल्कुल एक सीध में 90 अंश के कोण में लगे होते हैं दोनों ओर, और बहुत अधिक संख्या में होती है। यही रूट हेयर ही, मूल रोम ही पौधों है ना, क्या करता है, मृदा से जल का अवशोषण करता है। और ऊपर का स्थायी क्षेत्र है, लगातार जड़ जो है आगे भूमि के अंदर बढ़ते जाता है, पौधा भी ऊपर की ओर बढ़ते जाएगा, तो ये क्षेत्र जो है ये भी क्या होगा, लंबाई में वृद्धि होगा। तो ये एक सामान्य जड़ की क्या है, संरचना है। अभी हम एक सामान्य जड़ की संरचना के बारे में उनके विभिन्न भागों को हमने अभी समझा है, देखा है। 5 क्षेत्र होते हैं उनके। इसी तरह से एक मूल रोम की संरचना को देखते हैं। जड़ की अगर हम आंतरिक संरचना को देखेंगे तो ये बाहर वाला जो क्षेत्र है वो एपिब्लेमा कहलाता है।
इपीब्लेमा बाहर का क्षेत्र, और यहीं से बहुत से मूल रोम इस प्रकार से हमको चित्र में दिखाई देता है। वास्तव में मूल रोम की उत्पत्ति कहाँ से होता है? आगे अगर हम जड़ की आंतरिक संरचना देखें तो बाहर का लेयर क्या दिखाई देगा? एपिब्लेमा, उसके बाद कार्टेक्स, उसके बाद एंडोडर्मिस, उसके बाद पेरिसाइकिल, उसके बाद आपका वास्कुलर बंडल और पिथ। एक जड़ की अनुप्रस्थ काट का अगर अपन अध्ययन करें, है ना, बाहर से अंदर की तरफ, है ना, अलग अलग हमको क्या दिखाई देता है? लेयर दिखाई देता है, है ना। बाहर की ओर क्या होगा? एपिब्लेमा, कार्टेक्स, फिर एंडोडर्मिस, पेरिसाइकिल। तो ये मूल रोम की जो उत्पत्ति है वो कहाँ से होता है? वास्तव में ये एंडोडर्मिस के पेरिसाइकिल स्तर के बाहरी परिधि कोशिकाओं से मूल रोम की उत्पत्ति होती है। तो इस प्रकार से ये जड़ में ये मूल रोम स्थित होते हैं। इसके चारों ओर क्या होगा? बहुत सा मिट्टी होगा, है ना। क्या होगा? सॉइल पार्टिकल्स होंगे, बहुत से जड़ सॉइल पार्टिकल्स। ये है आपका रूट हेयर, ये है आप एंडोडर्मिस लेयर, उसके बाद है ये पेरिसाइकिल, एंडोडर्मिस, उसके बाद है पेरिसाइकिल, ये है न्यूक्लियस और ये है वैक्यूल, रिक्तिका।
वैक्यूल। इस प्रकार से मूल रोम की संरचना का अध्ययन करें तो बाहर का, माने ये दो स्तरों का बना होता है। बाहर का लेयर क्या कहलाएगा, ये जो है पेक्टिक यौगिकों का बना होता है, और अंदर का जो लेयर है वो सेलुलोज का बना होता है। पेक्टिक यौगिकों के बने होने के कारण ही ये जल के साथ क्या होता है, चिपका होता है। माने इसमें जल के मृदा के जो कण हैं वो क्या होते हैं, चिपक जाते हैं। जल के कण क्या हो जाते हैं, चिपके रहते हैं, है ना। और अंदर का जो लेयर हो किसका बना होता है, सेलुलोज का होता है। और इसमें एक न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है और ये पूरा जो है क्या है, वैक्यूल के समान है, रिक्तिका के समान है। और इसमें एक निश्चित सांद्रता वाला विलयन भरा होता है, है ना। मैं पहले ही बता चुका हूं कि ये कोशिका का जड़ जो है, जड़ का माने पौधे का प्रथम कोशिका कौन होता है, मूल रोम, प्रथम कोशिका। और यही जो है प्रथम कोशिका ही, अर्थात यही क्या करता है, मृदा से जल का अवशोषण करता है। जल के साथ साथ मृदा में बहुत से खनिज लवण भी पाए जाते हैं जिनका भी अवशोषण जड़ जो है करता है, ये मूल रोम करता है, रूट हेयर करता है। तो इसीलिए इसको प्रथम कोशिका माना गया है। इसी के माध्यम से जल का अवशोषण होता है। तो इस प्रकार से एक मूल रोम की संरचना, बीच में आपको क्या दिखाई दे रहा है, मध्य में केंद्रिका, केंद्रक, उसके बाद ये रिक्तिका है और ये दो लेयर। इस प्रकार से ये जड़ की आंतरिक संरचना में हम देख सकते हैं ये रूट हेयर किस प्रकार लगे होते हैं। इसके बाद आइए, जल जो है ये रूट हेयर से, मूल रोम से, है ना, जड़ तक, जड़ के मध्य भाग तक कैसे कैसे माने किस तरह से जल अवशोषण होता है और यह जल जो है ऊपर पत्तियों तक कैसे आगे पहुंचता है, इसके संबंध में थोड़ा सा अपन देखते हैं। इसका मार्ग, पौधों में जल अवशोषण का मार्ग, पौधों में जल अवशोषण का मार्ग, पौधों में जल अवशोषण का मार्ग। एक अपन जड़ की आंतरिक संरचना मैं यहाँ बना रहा हूं जिसके माध्यम से अपन समझने का प्रयास करेंगे।
ये लेयर जो है एंडोडर्मिस है और इसके जस्ट नीचे है पेरिसाइकिल। आप जड़ की आंतरिक संरचना पढ़ेंगे तो ये सारी बातें आपको स्पष्ट हो जाएगी। और बाहर का ये जो भाग है, बाहर का जो भाग है वो आपका ये एपिब्लेमा कहलाता है। कौन सा लेयर कहलाता है? एपिब्लेमा। इसमें एपिडर्मिस नहीं कहेंगे जड़ में, एपिडर्मिस की जगह इसको क्या कहेंगे? एपिब्लेमा। और यहाँ से लेकर के एंडोडर्मिस से एंडोडर्मिस से लेकर के एपिडर्मिस तक का जो बीच का जो स्तर है वो क्या कहलाता है? कॉर्टेक्स। ऐसा डायग्राम आप बना सकते हैं, ऐसे चित्र। इसमें बहुत से ये सेल हैं, पेरेन्काइमा सेल इस प्रकार से कॉर्टेक्स भाग में स्थित होता है। और जड़ की आंतरिक संरचना में और देखेंगे जाइलम और फ्लोएम, ये परिधि की ओर ये आपका प्रोटोजाइलम और मध्य में मेटाजाइलम। इसी प्रकार से ये है आपका प्रोटोजाइलम और प्रोटोजाइलम, और ये बड़ा बड़ा जो है ना, मेटा मतलब बड़ा, मेटा, ये दोनों है जाइलम, प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम। और इसके ये भाग में आपको दिखाई देगा, ये है आपका फ्लोएम। तो इस प्रकार से अपन ये है राइजोइड्स, ये आपका मूल रोम और यह है मृदा। तो यहां से ये जल देखिए, यह एपिब्लेमा लेयर, एपिब्लेमा, ये है कॉर्टेक्स, ये है एंडोडर्मिस और ये लेयर है आपका पेरिसाइकिल।
और ये जाइलम, ये आपका प्रोटोजाइलम और ये बड़ा वाला जो है मेटाजाइलम। ये सरसरी निगाह के रूप में मैं जड़ की आंतरिक संरचना बता रहा हूं। जल अवशोषण का मार्ग देखिए, ये क्या है, ये रूट हेयर है, जल का अवशोषण। ये जल को अवशोषित किया, जल का अवशोषित का किस तरह से जल का अवशोषण करता है, क्योंकि इसमें विभिन्न प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ कोशिका रस में घुले होते हैं। इसके अलावा रिक्तिका में भी एक निश्चित सांद्रता वाला एक विलयन भरा होता है। अर्थात इसका DPD और विसरण दाब न्यूनता और ऑस्मोटिक दाब, परासरण दाब क्या होगा, अधिक होगा। तभी यहाँ अंतः परासरण क्रिया के द्वारा जल को क्या करेगा, अवशोषित करेगा, अवशोषण करेगा। तो इस प्रकार से ये जल जो है आसानी से कहा जाता है, मूल रोम में आ जाता है, है ना। और इस प्रकार से ये जल ये धीरे धीरे कार्टेक्स से होते हुए, कहाँ से होते हुए, कार्टेक्स। अब इसको अपन एक नाम दे सकते हैं A B C D E, है ना, F G H, है ना, यहां तक। इस प्रकार का ये देखिए एक मार्ग हमको दिखाई दे रहा है, रूट हेयर, फिर आपका एपिब्लेमा से होते हुए ये कार्टेक्स के भाग से होते हुए एंडोडर्मिस को पार करते हुए कहा जाता है, जाइलम में आ जाता है। अब यहां से रसारोहण क्रिया के द्वारा, किसके द्वारा, रसारोहण क्रिया के द्वारा जल जो है वो पत्तियों तक पहुंचता है। तो इस प्रकार से जल जो है, जल का अवशोषण पौधे इस प्रकार से करते हैं, जल अवशोषण का मार्ग। तो ये पूरा कोशिका जो है, इसमें जितने भी जड़ में या पौधों के अंदर पाए जाने वाले पूरा जड़ जो है एक माने प्रत्येक कोशिका किस तरह का कार्य करता है, परासरण तंत्र के रूप में। अब यहाँ के देखिए, यहाँ क्या होगा, अब ये देखिए मैं DPD और OP, जब इस कोशिका की सांद्रता अधिक होगा तो विसरण दाब न्यूनता का मान में वृद्धि होगा, परासरण दाब के मान में वृद्धि होगा, है ना, जब इसके सांद्रता अधिक होगा।
अब ये इसी के कारण ही जब ये अधिक होगा तो इसी के कारण ही इसकी सांद्रता अधिक होने के कारण ये क्या करता है, जल को अवशोषित करता है, अर्थात ये अंतः परासरण की क्रिया करता है। और जब ये जल का अवशोषण करेगा तो धीरे धीरे इसके कोशिका का आयतन और क्या हो जाएगा, फैल जाएगा, फैल जाएगा या फूल जाएगा। तो क्या होगा, इसके स्फीति दाब में क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा। जब इस स्फीति दाब में वृद्धि हो जाएगा तो DPD और OP क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये प्रथम कोशिका, यही क्रिया। अब यहां पे देखेंगे, यहां पे क्या है, फिर DPD और OP का मान में वृद्धि, फिर यहां परासरण क्या है, ये इसमें विलयन की सांद्रता अधिक है, तो ये जल को फिर क्या करेगा, ये अवशोषण करेगा, करेगा कि नहीं करेगा। इसी तरह से ऐसी हर कोशिका एक है ना, परासरण तंत्र की तरह कार्य करता है। तब यहाँ ये जो है, फिर यहाँ TP के मान में वृद्धि हो जाएगा, स्फीति दशा हो जाएगा, अर्थात ये जल को अवशोषित करेगा तो DPD और OP का मान फिर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा फिर, DPD होगा तो माने जल को अवशोषित करेगा तो इसका मान में क्या हो जाएगा, कमी आ जाएगा। फिर यहाँ की कोशिका का देखेंगे तो यहाँ की सांद्रता अधिक है, है ना, सांद्रता अधिक है, और यहाँ की सांद्रता जो है वो विलय की सांद्रता कम हो गया। फिर ये कोशिका जल को अवशोषित करेगी। तो ऐसे करते करते ये जो है आगे कहाँ तक पहुंचता है, ये जाइलम की कोशिकाओं में। तो इस प्रकार से अपन पौधों में जल अवशोषण का मार्ग जाइलम तक पहुंचने के बाद यहां से फिर ये रसारोहण क्रिया के द्वारा पत्तियों तक पहुंचता है। ये आगे फिर हम समझेंगे रसारोहण के बारे में। तो इस प्रकार से आज हम मुख्य मुख्य रूप से विसरण दाब न्यूनता, परासरण दाब, स्फीति दाब एवं भित्ति दाब में संबंध, पौधों द्वारा जल अवशोषण, पौधों द्वारा जल का अवशोषण और पौधों के जल अवशोषक अंग और उनके मार्ग के बारे में पढ़ा। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे का जो चैप्टर है उसको फिर हम अगले पीरियड में लेंगे। धन्यवाद।